Hello everyone, welcome to code shark मेरा नाम है मांशुर आप देख रहे हैं lecture 21 of the series recursion forward देंगे तो चलिए शुरू करते हैं भाया यह warning का board क्यों लगा रखा है आपने तो यार before moving ahead एक prerequisite है एक prerequisite है यार कि तुम last lecture देखो भाई last lecture देखना ही पड़ेगा वो mandatory है क्यों भाया क्यों mandatory है क्योंकि मैं उसी का code यूज करने वाला हूँ इस question को solve करने के लिए तुम्हें पता लग जाएगा तुम जैसे जैसे आगे देखोगे मैं उसी का code यूज करने वाला हूँ तो इसका मतलब lecture 20 देख लो भाई देख लो उसके बाद इसको देखो यार feel आएगी तुम्हें अच्छे से तो चलिए यार आगे भड़ते हैं तो आजाओ यार एक बार question की जलक तो देख ले है question दिखता कैसा है तो भाई ये अपना question है प्यार असा नाम है shortest path in binary matrix binary का मतलब वो कह रहा है कि 0 और 1 ही होंगे ये 0 और 1 last question की थोड़ी थोड़ी feel आ रही है बिल्कुल question पढ़ लो अच्छे से इसका link description में है वीडियो यही post करो और इस question को solve करो अभी के अभी फिर भी solve करने के बाद ये वीडियो पूरी देखना वो तुम समझ जाओगे क्यों देखने हैं वीडियो पूरी क्योंकि तुम्हें optimize approach बताने वाला हो इसकी थीक है तो आजओ यार इस question को अपनी screen पे लेके चलते हैं और समझते हैं क्या है question तो यार सुनो क्या है कि all possible path प्रिंट करा दो भाईया यही question था बिल्कुल ठीक बात है moves क्या क्या allowed थे इन भाईया को इन मुशक को क्या क्या moves allowed थे ये चार moves allowed थे down, left, right, up मैंने उसी तरीके से बोला है देख रहो alphabetical तरीके से अच्छा यही था और इदर zero का मतलब क्या था zero का मतलब block distance मतलब खाई अगर इसमें मुशक भाईया जाएंगे तो वो मर जाएंगे सही बात है और one का मतलब feasible feasible मतलब reachable यही चीज थी यही था अपने पूरा पिछले वाला question अब सुनना इस question में क्या है अरे यह थोड़ा थोड़ा similar सा लग रहा है सुनते जाओ अब भी इसको यहां से यहां तक पहुचना है difference क्या है इसको चाहिए इसको चाहिए इन सब में से shortest path shortest path मतलब यह मतलब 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 एक बड़ समझा दो मतलब मुझे print नहीं कराने मुझे क्या देनी है shortest path मतलब मुझे length देनी है आई कोई बात समझ में थोड़ी बात आई समझ में अच्छा और सुनो और क्या कह रहा है एक और difference कह रहा है एक और difference क्या कह रहा है भी यह जो इसको moves allowed है moves allowed है वो भी इसको 8 moves allowed है यहापर 4 moves थे यहापर इसको 8 moves allowed है यह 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 तो allowed है भी यह diagonally moves भी मारेगा मतलब यह क्या है यह अपना advance मुशक है advance rate है यह हर तरह से move करेगा यहाँ पर अगर खड़ा है तो यह calls तो मारी रहा था पहले भी अब अपना advance मुशक यह calls भी मारेगा समझ गए कोई दिक्कत नहीं है तो में एक बात बता हो क्या यह कोशन और यह कोशन सेम नहीं है बिल्कुल सेम है, तभी तो मैंने बोला कि pause करके इसको कर दो, और तुमने कर दिया होगा मैं मान चुकत हूँ तुमने कर दिया होगा बिल्कुल, अब सुने इसकी approach क्या है यहीं दिखा देतों approach क्या है approach क्या करूँगा मैं, कुछ नहीं मैं यह code लेकर आऊंगा, इस code को लेकर आऊंगा, हम यहाँ पर सारे path ले रहे थे न, कैसे ले रहे थे हम, हम यह कर रहे थे, D, L, R, U, यह कर रहे थे, यह नहीं करेंगे हम, हम length लेंगे, plus 1 करके, ठीक है, और उन सारे path में से, जो minimum है वो ले लूँगा, अरे यार, यह A है, यह B ह है, ठीक है, इस से यहां तक महुचने के मानलो, 1000 path है, यहां से, यहां से जा सकता हूँ, यहां से turn ले के, यहां से जा सकता हूँ, मैं कह रहा हूँ, मैं सारे path evaluate कर दूँगा, और इन में से minimum ले लूँगा, जो minimum दे रहा है, सही बात है, make sense न, logically ठीक है, अगर वो logically correct है, सारे path आ गए, उन में से minimum ले लो, सही बात है, तो चलो यार, without further wasting time, इसे code करते है, direct, आ जो भाई, so यार, अब आ गए हम दुबारा अपनी coding screen पर तो चल यह, इसे code करते है, तो यार, तुमको बता चुको हूँ, मैं पहले वाला code ले के आऊँगा, यह अपना पहले वाला code था, इसको करो, copy और नीचे कर दो, paste, अपन थोड़ा तरीके से इसको उपर डालेंगे, तो सबसे पहले तो यह सारी चीज़े उपर ले लो, यह comment क्यों किया हुआ है, बताया था, बहुत सारे method discuss किये था, अपन सबसे optimize वाला ले रहे है, तो इस grid को कर दो, air, according to this, यहाँ पर दि रखा है, तो square matrix तो any काम कर देगा, ओके बहिया, और क्या कह रहा है, चलिए देखते है, और क्या कह रहा है, अगर answer exist नहीं कर रहा, तो minus 1 दे दो, if there is no clear path, return minus 1, तो यह कह रहा है, अगर answer exist नहीं कर रहा, तो minus 1 दे दो, but बहिया, 0 का मतलब तो feasible है, इस case में, देखो, all the visited cell of the path 0, मतलब all the feasible cell, जिन पर मैं जा सकता हूँ, तो instead of 0, यहाँ पर कर दो 1, बता चुका हूँ यह तुमे, और यहाँ पर कर दो 1, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा, यह क्यों बना रहे थे, अपन answer और time, हम path ले रहे थे, अब मुझे क्या चाहिए, length चाहिए, तो बहिया, इनका shortest मांगे, तो उसको सबसे बड़े से initialize कर दो, ठीक है, और एक ले लो, int temp, int temp is equals to 1, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, यह 1 क्यों लिया है, 1 इसलिये लिया है, यह कह रहे है, कि इस से, इसी पर आने की length भी 1 है, length 1 है, मतलब हम jump की बात नहीं कर रहे है, हम length की बात कर रहे है, jump तो 0 है न, jump का अगर question होता, इधर से length अगर jump का question होता, तो मैं 0 return करता, बर यह कह रहे है, यहां से यहां तक आने की length 1 है, तो देखो अगर यहां से यहां पर जाओंगो, तो इसने 2 answer return किया हुआ है, देखो, 2 return किया हुआ है, भाई, यही कैसे आया आपको observation से आया, भाई, observation से इतनी चीजे observe करनी पड़ती है, यह सब चीजे observe करनी पड़ती है, यह सब चीजे observe करनी पड़ती है, जिब तुम question solve करते हो तो, कि भाई, इसने 1 लिया हुआ है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहां तक, तो इसलिए मैंने 1 कर दिया, अच्छा वेगा, और यहां पर answer return कर से थोड़ी ना करेंगे, answer return करेंगे, return, देखो, if अगर मेरा answer equal to equal to int max ही रह गया, मतलब जो मैंने initialize कर रहा था, वो ही रह गया, इसका मतलब कोई path ही exist नहीं कर रहा है, return minus 1, else, return answer, कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत तो है, मैं इसको ऐसे नहीं लिखता हूँ, पहली बात तो, मैं इसको ऐसे लिखता हूँ, ठेक है, using conditional operator, answer equal to equal to, अगर, int max है, तो भईया, minus 1 return कर दो, else, answer return कर दो, ठेक है, जितना short code होता है, उतना अच्छा लगता है, कोई दिक्कत नहीं है, ये तो अटाओ पहले, मेरा इस से function तो as it is जाएगा, इसको कोई change करने की need ही नहीं है, इसको भईया, ये भी string नहीं है, ये आएगा, int, और सारे path मुझे कहा मिल रहे है, इस temp में मिलेंगे सारे path, और मुझे answer में चाहिए, global minimum, तो क्या करूँगा मैं, भईया, answer is equal to minimum of, answer comma temp कर दो, ठेक है, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर ठीक है, ये पता है न, तुम कोई क्या act कर ये विजिटेड की तरहें भी act कर रहा है, याद न, हमने कैसे विजिटेड की time complexity reduce करी थी, और अभी हमने देगा के calls लगेंगी eight directions में, eight directions में, हमने पिछली बार four directions में call मारी थी, तो यहाँ पर भी eight directions में call मार दो, ये सारी कॉन सी है, ये सारी है, ये सारी है, देको down, left, right, अब मुझे अपर डाइगनल की बार दी है तो वो कहाँ पर लाए करेगा तो आजो एर परे तुमको समझा देते हैं वो कहाँ पर लाए करेगा ये मेरी के मैट्रिक्स है थूड़ा सा और बना लेते हैं हाँ अब ठीक है मेग सेंस इस पे देखू आई और ये जे तो एक कॉल यहाँ की ये क्या है बहिए आई माइनस वन कोमा जे माइनस वन एक कॉल यहाँ की बहिए रो माइनस वन और कॉलम प्लस वन सही बात है और बहिए एक कॉल यहाँ की बहिए रो प्लस वन कॉलम माइनस वन और यह एक कॉल यहां की रो प्लस वन और कॉलम भी प्लस वन सही बात है मेक सेंस और यह चारो तो लगाई चुके हैं बस यह चार ही बच रही है तो लगा दू कोफिशेंट इसके लिए आ जो लगा देते हैं तो बहिया सबसे पहले अपर लेफ डाइगनल अपर लेफ डाइगनल में माइनस वन और यह नीचे वाले बहिया हो जाएंगे माइनस वन यह बहिया माइनस वन रहेंगे अपर राइट डाइगनल के लिए और यह हो जाएंगे बहिया प्लस वन अब यह lower left diagonal के लिए यह हो जाएंगे plus one और यह हो जाएंगे भी यह minus one make sense और last में यह हो जाएंगे भी यह plus one मतलब lower right diagonal के लिए और यह भी हो जाएंगे plus one कोई दिक्कत नहीं है बे स्ट्रिंग की मुझे कोई need नहीं है मैंको सिर्फ length से मतलब है यह सब ठीक है और यहाँ पर भी यह इसकी जगे मैं करूँगा अगर मैं अगले पर जा रहूँ तो मैं plus one कर दूँगा और भी यह इसकी भी need नहीं है इसको वेटा दो और इसको उठा के डाल दो अपने class के अंदर यह क्या की आया अपने मैंने भाई वही code as it is लिग दिया है थोड़े से modification करने पड़ते है ताकि मैं इसकी तरह adjust कर दूँँ उसको otherwise यह सब same है समझ में आया तुम्हें कोई doubt है अगर फिर भी कोई doubt है तो यार comments में बताऊ हुझे मैं पककर reply करूँगा ठीक है तो चलिए इससे run करते है ओके अरे यार grid तो exist ही नहीं कर रही है error कर दिया ना बने grid को तो तो इसको error लिखा और भाई run कर दिया wrong answer आ रहा है भाई क्यों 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 ओके अरे ये भी तो 0 आएगा ना मेरा 0 का मतलब blocked state है सही बात है ना 0 का मतलब blocked state है थोड़ी modification रह गई थी कोई बात नी error आने दो resolve करने मज़ा आता है अब minus 1 क्यों आ रहा है answer को मत्या है यहाँ पर ठीक है अरे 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 यार ये भी तो 0 होगा ना मैं उसी call उसी पर जाओंग जो feasible है ये सब चीजे पीछे समझा चुका हूँ बस 1 को 0 करना है और 0 को 1 करना है that's it जहाँ जहाँ पर भूल गया वहाँ वहाँ पर error दे रहा है अरे यार ये 8 तक चलेगा ना क्या यार ये छोटे-चोटे error साजाते है आने दो मैं तो कहता हूँ रिजॉल करोगे तभी तो मजँ आएगा होगी accept होगी accept चलो एक बर example test cases के लिए भी run कर लेता है बाई सही है सारे accept हो रहे हैं अब मैं करने वाल हो इसे submit तो यह अब कर दिया submit और अब आजाएगा हमारा प्यारा सब का प्यारा TLE यह आगया अपना प्यारा TLE यह TLE आगया और आप इतने खुश क्यों हो रहे हो क्योंकि मुझे पता था है TLE आएगा क्यों क्योंकि हमने major चीज मिस कर दी इस question को करने में वो क्या थी और तुमने भी attempt किया होगा तो तुमने भी TLE आगया होगा वो क्या थी वो था यह पार्ट यही क्या है यह पार्ट हमने मिस कर दिया constraints हमने मिस कर दिये यार question करने से पहले यह होता है जब तुम interview दे रहे हो interviewer ने तुम्हे यह question दिया और तुम direct attempt करने मैठ गए तो क्या होगा तो तुम्हारा impression खराब होगा उससे पूछो यार उससे पूछो interviewer चाहता है कि तुम पूछो पूछो sir constraints क्या है constraints बताओ sir तब जाके मज़ा आएगा तब जाके तुम यह काऊगे कि भईया यह brute force है दिखाऊंगा अभी यह brute force क्यों है तो चलो यार अभी से अपनी screen पर लेके चलते हैं और समझते हैं अच्छे से आजाओ तो आजाओ यार एक बर time complexity समझते हैं फिर तुमें clear होगी चीज़े इसकी time complexity क्या थी इसकी time complexity थी भईया big of 3 and square पीछे बताया था कैसे आई थी इस space complexity के हम बात ही नहीं कर रहे हैं इधर time complexity क्या है तो देखो किसी भी एक grid से कितनी calls लग सकती है 8 8 calls लग सकती है पर at most कितनी लगेंगी at most कितनी लगेंगी at most भईया 7 लगेंगी क्यों भईया क्योंकि एक call तो वह होगी जहांसे तु आया है तो तु वापस उसकी call मारेंगा ही नहीं वो कोन बताएगा वो जह जो तु 2 कर रहा है न air of ij को 2 कर रहा है visited वो बताएगा तुझे यह पीछे call नहीं मार नहीं है तो at most 7 calls लगेंगी तो मतलब total cells कितनी है total cells कितनी है n square हर cell each cell के पाथ choice कितनी है each cell choice वो है 7 तो time complexity क्या होगे time complexity होगे 7 की power n square big go और भाया अब एक बार constraint देखते है constraint क्या कह रहा है constraint कह रहा भाया n जो है न वो less than or equal to 100 है lower bound छोड़ो तू worst case देखते है तो मैं कह रहूं 100 ही है less than equal to नहीं 100 ही है एक बार देखना 7 की power 100 का square मतलब 7 की power 10 is to the power 4 यह है अगर इसको मैं 10 की power में लिकूँ मान लो 10 की power 10 की power 3 एक कम कर दी सोच लो तुमें एक कम कर दी जो होगी ने इतनी तो भी यह तो भी यह देखो 10 की power 1,2,3 भाया यह तो बहुत जादा time complexity है यह तो कोई compiler नहीं देगा एक second में कितने operation कर सकते हैं बताया था 10 to the power 8 कर सकते हैं यह तो भाया यह तो यह तो इसके लिए infinite जैसा लग रहा है बिल्कुल ठीक बात है समझ मैं TLE क्यों आया TLE इसलिए आया time complexity इतनी जादा हो गई है TLE आना बनता है तो इसलिए यह क्या है इसलिए यह brute force approach है पर भाया मेरा मतलब यह नहीं था कि तुम्हें brute force approach दिखाऊं मैं तुम्हें यह दिखा रहा था कि इससे question हो सकता है यह इसी से बना हुआ question है तुम क्या identify कर पाए तुम हम pattern identify कर पाए हम pattern identify कर पाए मैं तुम को pattern identification सिखा रहा हूँ main motive यह है क्या भी यह इसी पर depend करता है हाँ बैया क्या भी यह इसे solve हो पाया बिल्कुल solve हो पाया अगर constraint थोड़े से कम होते ना तो यही लग जाता समझ में आई बात चीज़े logically clear हो रही है मज़ा आ रहा है पढ़ने में अभी हम optimize code भी discuss करते वाले है इसका रुपचा हो भी तो अगर तुम यहां तक आ गए हो यह तो उस like button को दबा दो subscribe कर दो तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इसका optimize code discuss करते हैं आजो तो यहर सुनो recursion का दूसरा नाम ना DFS होता है भाई यह क्या कह रहे हो DFS मतलब depth first search इसके बारे में detailed discussion होगा detailed discussion करेंगे हम जो हम graph पढ़ेंगे अभी के लिए हम सिर्फ recursion recursion पर ध्यान दे रहे हैं पर एक बाल बतारू DFS और recursion में कोई difference नहीं होता उनो एक ही चीज़े पर नाम अलग अलग किया हुआ है क्योंकि graph की terminology में कहते है ठीक है बस इतना ही जनना बहुत है तुम्हें अब सुनो आप golden words बोलने वाला हूँ ध्यान से सुनना जब भी कहीं तुम्हें शॉटेस दिखे तुम्हारा दिमाग बी एफेस पे चल दाना चाहिए भी यह बी एफेस क्या है बी एफेस होता है भाई breath first search breath first search ठीक है अभी करेंगे बताओंगा क्या है और अगर तुम्हें shortest breath first search सोच रहे हो तो एक बार और अगर इसमें count हो तब भी सोच ले ना तो एक बार इसके बार DP का भी सोचना भाई यह तो advanced concept बता रहे हो यार सिर्फ मैं बता रहूं कि सोचना सोचना ठीक है क्यों क्योंकि इससे भी हो जाता है question end में जब चीजे और complex होने लगती है जब चीजे और complex होने लगती है तो मैं DP में space का use करके उसे की time complexity reduce कर देता हूँ यह सब चीजे अलग-अलग है कि separate series में discuss होंगे चिंता मत करो अभी के लिए सिर्फ इतना ध्यान रखो कि short test और count में तुम BFS और DP के बारे में सोचोंगे बस ठीक है अब देखते हैं इस question के आज़ो एक बार तो आज़ो यार इसकी feel लेते हैं फिर इसे code करेंगे तो यह मैंने एक example ले लिया है अपनी grid का और यार यह मैंने एक graph बनाए क्योंकि DFS BFS की बात हो लिये ठीक है DFS BFS DFS मतलब recursion ठीक है अब सुनना इस पे लगाते है recursion इस पे लगाते recursion तो देखो माल लो यह दोनों calls लगेंगे तुम्हें पता है दोनों कोई trade करेगा all possible लेता है जितनी possible path हो सकते है तो A ने माल लो यह call पहले मारी तो D पे गया है D तक length कितनी हो गई 1 D ने दो call and D के पास B की और E की दोनों calls लगेंगे तुम्हें पता है तो माल लो E की call पहले लगी तो length हो गई 2 E ने call मारी F के लिए तो length हो गई 3 अब F का भी E की neighbor है यहां से तो आया पीछे की call तो मारेगा नी F का भी E की neighbor है तो यहां पर हो गई 4 तो एक length आगई मेरे पास 4 ठीक है यह backtrack होके आया backtrack होके आया D पे D ने ये call मार दी थी अब ये call बच रही है तो यहां पर length हो गई 2 ठीक है आगे गया यहां पर length हो गई 3 कौन सा चोटा है दोनों में से तो भी यह 3 चोटा है तो 4 अट गया minimum ले रहे है ना चलागे दिखा रहूं तुम्हे ठीक है वापस आया backtrack backtrack D पे आया D ने दोनों call मार दी है अब ये backtrack जाएगा ये call खत्ब हो गई थी अब यहां से जाएगा तो A ने आगे call मारी तो यहां आया 1 और यहां से गया यहां पर आया 2 दोनों में से minimum कोन साइट 2 तो length आगई 2 सही बात है ये था recursion तरीका recursion तरीका इसी को DFS कहते है तो क्यों graph में चल रहा है तो क्या करा मैंने पहले मैं एक की depth में गया फिर दूसरे की depth में गया फिर तीसरे की depth में गया कि depth में जाके लेके आते है तो 2 length high और 2 ही मेरा answer है अब सुनो BFS क्या करता है अब मैं क्या कह रहा हूँ मैं मारूँ हम लेवल वाइस call BFS मतलब लेवल वाइस call depth wise नहीं लेवल वाइस तो सुनो A के दो neighbor है न मैं कहा हूँ हम अब यह A के दो neighbor है A के दो neighbor हो को लिया हो direct पहले क्या कर रहे थे पहले हम जैसे D की थी तो D की call मारते दा रहा था पहले अब मैं करहा हूँ दोनो neighbor को लिया हो जो की one one distance पे है ठीक है मैं ensure कर रहा हूँ कि मेरा distance same हो अब सुनो B के कितने neighbor है B का neighbor है D B का neighbor है C D already visited अगर मैं D को लेके भी आता हूँ तो देखो एक distance हो लगी तो इसके distance 2 हो गई नहीं भया मतला हो ठीक है तो ये नहीं लगेगी already visited अब ये मतला लगाओ ओके आगे चले अब D के कितने neighbor है D का E है और B है तो बहुत है B तो already visited बस यहीं रुख जाओ यहीं रुख जाओ और यहीं मेरा answer है क्या मुझे सारे path enumerate करने पड़े नहीं सारे path enumerate नहीं करने पड़े क्या करा मैंने मैंने level wise call लमारी तो यहां पर देखो यहां पर क्या रखा है यहां पर वो सारी notes रखी है जिनकी distance 1 है यहां पर क्या रखा है यहां पर वो सारी notes रखी है जिनकी distance 2 है और अगर कोई मिल गई तो वही मेरी destination है समझ में आई तुम्हें feel आई इस चीज की BFS कैसे चल रहा है तो आजाओ यार अब इसे ग्रिड में लगाते है तो आजाओ यार अब एक बर BFS की feel लेते हैं तो दो चीजे बनानी पड़ती है BFS में visited तो तुम्हें पता ही है और तुम्हें पता ही हटा भी कैसे सकते है पर हम simple रखते है visited बना लेते हैं और एक क्यों क्या बताएगा क्यों बताएगा हमें कितनी explode हो चुकी है ठेक है अब सुनना मैं यहाँ पर खड़ा हूँ यहाँ से out of bound की call छोड़ो तीन call लग सकती है यह यह और यह और भी लग सकती है पर वो out of bound ने उनको छोड़ो यह blocked state है तो मेरी 0,0 पहली बात तो यह visit हो जाएगी और 0,0 में push कर चुका हूँ इस queue में ठेक है तो मैंने यहाँ से इसको उड़ाया इसके देखे कि मैं 3 call मार सकता हूँ यह blog ने तो इधर की call नहीं मारूँ आँ तो 2 call मारी 2 call कहां कहां पर मैंने मारी 1,0 पर और 2 call मारी मैंने 1,1 पर इन दोनों को इधर डाल दो 1,0 और 1,1 इस queue में आ जाएगे और यहाँ पर इनको कर दो 1 के भाई यह visit हो चुके है अब सुनना 1,0 को pop किया अटाया यहां से और देखा कि इस से कहां कहां मार सकता हूँ इस से देखो यहां मार सकता हूँ यह कहेगा भाया यह तो already visited है इसकी call मत मारो नीचे भाया यह तो blocked है इस से function rule देगा इस से function rule देगा ठीक है एक call बस यहां मार सकता हूँ भाया उपर भी भाया visited है already मत मारो तो diagonally call मारी मैंने और मैं आ गया कहां पर यहां पर आ गया 2,1 पर तो मैं कहांगा 2,1 को पुछ कर दू 2,1 आप भी विजिटेड हो चुके हो इसको उड़ाओंगा आप 1,1 को 1,1 को उड़ाया ये वाला ये कहेगा आठ कॉल मार सकता हूं मैं इधर भी नी मारूँगा ये विजिटेड है इधर भी नी मारूँगा ये विजिटेड है इधर भी नी मारूँगा ये इस से फ्रो देगा ये ब्लॉग्ड है नीचे ओल्रेडी विजिटेड है तो मैं सिर्फ एक कॉल मार सकता हूं ये वाली तो ये मार सकते हो तो मार दो मैं आ जाओंगा 2,2 पे सही बात है और 2,2 को विजिट कर दो और 2,2 को पुश कर दो ठीक है अब मैं उड़ाँगा 2,1 को 2,1 को उड़ाया यह इससे कितनी call मार सकता हूँ तो देखो यह अल्रेडी विजिटेड है call नहीं लगीगी यह ब्लॉगड है और उपर से तो लगीगी नहीं सारी विजिटेड और ब्लॉगड है तो एक ये call लगीगी एक ये call लगीगी सही बात है तो वही अब मार दो कहां पर आ जाओंगा इसको मार के आ जाओंगा 3,1 पर और एक आ जाओंगा 3,2 पर ब्लॉग आ गए हो तो इसको यहां पर भी डाल दो और ब्लॉग इसको विजिट भी कर दो ठीक है अभी सुनते जाना तू अब सुनो अब 2,2 पॉप बैक करूँगा यहां से उड़ाया है यहां से उड़ाया यहां से देखो उपर तो कहीं नहीं मारूँगा सारी विजिटेड है नीचे विजिटेड है एक यह कॉल लग सकती है कि यह कॉल लग सकती है दो ही कॉल लग सकती है तो मैंने पहला इसको कराया 2,3 और दूसरा कराया मैंने इसको 3,3 तो यहां पर कराया मैंने 2,3 और 3,3 अब सुनना अब ये उड़ते जाएंगे, उड़ते जाएंगे, मतलब 3,1 उड़ेगा, 3,1 से आगे call लाएंगी, ये भी अपनी pushback करा देगा, ये भी अपनी pushback करा देगा, मैं कहरा हूँ 3,3 जैसे ही pop होगा, मैं महीं रुख जाओंगा, क्यों? क्योंकि ये ही मेरा answer है, और मैं ensure कर चुक क्योंकि जहां पर पहली बार मिलेगा, वही मेरी short resistance होगी, आई बात समझ में BFS की level wise कैसे चल रहे है, तुम्हें graph से भी दिखाया, तुम्हें matrix में भी दिखाया, अब इसकी भी template होती है, ये q वाली template, तो आजाओ चलो इसे code करते हो, और इसकी field लेते है, तो यार देखो य ये चीज सेम रहने वाली है, as it is, पिछले वाले code की तरह, मैंने बता है तुम्हें एक Q बनेगा, यहां पर एक Q बनेगा, अपना काम करते हैं, मार कर ले लेते हैं, ठीक है, ये Q बन गया अपना, सबसे पहले मैंने इसमें initial डाल दिया, कि भाई 0,0 से start कर रहा हूं, ये Q का साइज, मतलब Q में कितनी रखी है नोर्स, उतनी नोर्स मेने निकाली, अब देखो क्या हो रहा है, answer plus plus, मतलब IT दिखा रहा है, मेमेम मेरा level, ये दिखा है मेरा level, कि ने पहली निकाली तो में पहले level पर आ चुका हूंग, इस से मैंने क्या ensure किया? इस से मैंने ensure किया,ico मे क्यों यहाँ पर यह किया है क्यों यहाँ पर जीरो रखा है क्योंकि मैंने इसको भी फर्स्ट लेवल मान लिया है समझ रहो आगे चलते हैं तो यार यह साइज पर चला ठीक है यह क्या है अगर मेरा डेस्टीनेशन मिल गया अगर मेरा डेस्टीनेशन मिल गया तो मेरा लेवल return कर दो लेवल जिस लेवल पर हूँ क्यों क्योंकि वही shortest distance है समझाया अभी तुमें वही shortest distance है और जितने भी मेरे queue में पड़े थे उनके सारे की सारे neighbors को push कर दो ये रहा ये रहा इस save function visit कर आया और ये push कर दिया समझ गए समझ गए कोई दिक्कत नहीं है आज़ो एक बार नीचे और देख लेते इस save function भी देखो इस save function same है जैसे हम पहले लिखते थे बिल्कुल same चीज है समझ में आ रहा है तुमें इसकी अच्छे से feel दी जाएगा तुमें graph algorithms में बहुत प्यार से समझायद आएगा चिंता मत करो मुझे लगता है तुमें अब भी अच्छे समझ में आ गया होगा यार अगर किसी को VFS आती भी नहीं है ना तो इतना तो समझ गया कि यार मैं level wise चल रहा हूँ ये चल रहा हूँ ये ये चल रहा हूँ तो ये one है इसको मैंने one month कर दिया इसको two इसको three तो जहां पर मुझे आया हूँ पर मैंने answer return कर दिया ये रहा हूँ आई बात समझ में चीजें किलियर हूँ रन कोड करते है आजो तो इसको किया हमने compilation error देखते है कोई compilation error देखते है तो चलिया इसको करते है submit तो देखो ये submit हो चुका है ये submit हो चुका है success सुनो मेरी बात इसकी time complexity की बात करते है आजो एक बात तो यहीं बात कर लेते है कोई अपनी screen पर जाने की need देखो तुम्हें यहीं दिख जाएगा क्या कोई recursive call चल रही है क्या कोई recursion चल रहा है नहीं recursion से हटके आया हम यहाँ पर क्या चल रहा है यहाँ पर यहाँ पर एक Q चल रहा है 8 का loop चल रहा है तो यह Q क्या है क्या मतलब है Q का क्यो का मतलब है कि यह सारी state explore होगी तो time complexity क्या होग इसकी बिग ऑफ N2 इन्टू हर एक स्टेट के लिए 8 बार ये चल रहा है ये टाइम को प्लेक्सिटी होगा ये N2 क्या है ये N2 निका रहा है मेरे Q में कितनी वैल्यूस आएंगी अरे मेरे Q में जितनी स्टेट्स आएंगी इसल्स उतनी बार ही तो एक स्टेट होगा न सभी बात है तो बिग ऑफ N2 और हर एक N2 के लिए ये लूप चलेगा 8 डिरेक्शन में एक स्टेट करने के लिए 8 कोई दिक्कत नहीं है भाई ये इस से फंक्शन भी तो लग रहा है भाई ये तो बहुत जादा खतरनाक optimization है हाँ भाई इसलिए accept हुआ है N कितना है 100 तो 100 की power 4 into 8 तो big off constant अटा दे अगर 10 to the power 4 भाई या मज़ा आगया यार मज़ा आया मज़ा आया time complexity ये हो गई इसमें क्या add हो गया इसमें add हो गया space और तुम बता है जब भी हम time complexity reduce कर नहीं कोशिश करते हैं तो हम space का use करते हैं तुमको बता लग जाएगा दिरे दिरे experience के साथ भी इसमें क्या space add हो इसमें space add हो इस q का भाईया q का थोड़ी add हो ये visited भी तो लिया है तुझे पता इसको कैसे अटाना है अटाना आता है तुझे अटाना आता है पता है न बता है था input transformation last video में उससे अटा दे गए तो ये space तो इसको तो मैं counting नहीं कर रहा हूँ space किसका advice q क्यों का q क्यों का space complexity क्या है तो at max इसमें n square records आ सकते हैं worst case में space complexity क्या होई big of n square तो बस ये introduce हो गई है इसमें और सब कुछ as a tease है तो समझ में आया तो एक पर लिख देते हैं यार यहीं पर एक पर यहीं पर लिख देते हैं time complexity क्या होगी अपनी big of n square और space complexity क्या होगी अपनी big of n square ये अपना optimized goal तो i hope यार तुमें वीडियो पसंद आई होगी मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक भैतर रोई अच्छे concept के साथ तिल देन है पीडियो आई हैं